हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Realme V5 की अनबॉक्सिंग। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि वीडियो के बीच में मैंने आपके लिए एक छोटा सरप्राइज रखा हुआ है। तो इस वीडियो को बिना किसी तरीके शुरू करते हैं। तो ये रहा Realme V5 का बॉक्स। तो आप देख ही सकते हैं येलो कलर में यहाँ पे आपको बॉक्स देखने को मिल जाता है। जल्दी से ओपन कर देते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं बाकी कंटेंट्स। तो कंटेंट्स बाकी रियलमी फ़ोन्स की तरह ही सेम टू सेम है। यहाँ पे आपको एक अच्छी क्वालिटी का कवर मिलता है, फ़ोन मिल जाता है, थर्टी वाट का चार्जर और एक यूएसबी टाइप सी केबल। तो इस तरह का कुछ फ़ोन आपको देखने को मिल जाता है। और ये रही एक्सेसरीज। तो बात करें फ़ोन की तो आप देख ही सकते हैं इस तरह का कुछ फ़ोन है। तो इसे मैं जल्दी से निकाल देता हूँ इस प्लास्टिक रैप से। तो हाथ में तो बहुत ही अच्छा लगता है फ़ोन, हालांकि थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि यहाँ पे बैटरी भी बड़ी दी गई है। पीछे की तरफ यहाँ पे और एक स्टिकर मिल जाता है जिसे हम निकाल देते हैं। और आप देख ही सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे स्क्वायर शेप में है कैमरा मॉड्यूल और यहाँ पे रियलमी का बड़ा लोगो देखने को मिल जाता है। अगर इस लोगो को देखा जाए तो मुझे ऑनर की याद आती है, क्योंकि रिसेंटली ऑनर ने अपना वी थर्टी सीरीज़ जो लॉन्च की थी उसमें भी आपको एक बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है ऑनर का। तो आप देख सकते हैं इस तरह का कुछ देखने को मिल जाता है ऑनर के वी थर्टी में। हालांकि ये सिर्फ चाइना में लॉन्च हुआ था, बट यहाँ पे आपको भी एक बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है। तो थोड़ा सा इंस्पायर्ड सा हम बोल सकते हैं इसे, कॉपी भी बोलना सही नहीं रहेगा मुझे लगता है, बट डिज़ाइन वाइज अच्छा है। किसी को पसंद आ सकता है, किसी को नहीं। आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा कि आपको ऐसा बड़ा सा नाम अपने फ़ोन के पीछे लगा हुआ अच्छा लगता है या नहीं, या फिर आपको एक छोटी सी ब्रांडिंग चाहिए जैसे कि बाकी के रियलमी फ़ोन्स में होती है। जो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बड़ा लग रहा है ये, इतना कुछ खास नहीं लग रहा, बट फिर भी यहाँ पे कलर जो चॉइस है और जो कैमरा आ रही है जो कि स्क्वेरिश कर दिया गया है, मुझे थोड़ा सा ये पसंद आने लगा है। तो आप देख सकते हैं। और इस कलर वेरिएंट में स्पेशली यहाँ पे आपको मैट फिनिश देखने को मिल जाती है। पीछे आपको एक ग्लास बैक देखने को मिलती है, बट इसके साथ मैट फिनिशिंग है जो कि हमें कम दिखती है इस प्राइस रेंज में। तो अब बात करें ओवरव्यू की तो आपको देख सकते हैं आप लेफ्ट की तरफ आपको मिल जाएगी वॉल्यूम अप और डाउन बटन जो कि रियलमी की यूजुअल सी प्लेसमेंट है। और राइट की साइड पे आपको देखने को मिलेगा एक फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि पावर बटन में ही है, यानी आपको यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाता है। बाकी रियलमी फ़ोन्स की तरह ये भी यहाँ पे आपको प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिल जाती है। हालांकि मुझे पता नहीं कि ये रियलमी we series क्यों निकाली गई है, शायद स्पेशली फाइव जी पर फोकस करके निकाली गई होगी। बट आप देख ही सकते हैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट साइड में ही है, साइड माउंटेड है, और ये जो फ्रेम है वो आपको प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है। इतना कुछ शाइनी यहाँ पे किया गया नहीं है, बट इसी तरह का है। तो इसे मैं स्टार्ट कर देता हूँ इस फ़ोन को, और ये रहा इसका स्क्रीन। तो बात करें यहाँ पे डिस्प्ले की तो आपको सेम टू सेम रियलमी 6 की तरह यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि एक 6.5 इंच का फुल एच डी प्लस resolution वाला I P S L C D panel, और यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। उसी के साथ यहाँ पे है 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट। बात की जाए पीछे की कैमरास की तो यहाँ पे आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। फोर्टी एट एम पी का मेन कैमरा, एट एम पी का अल्ट्रा वाइड, टू एम पी का डेप्थ और टू एम पी का मैक्रो। तो यूजुअल सा ही कैमरा सेटअप है, कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं की गई। फ्रंट में आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाती है, जो कि पंच होल में आपको देखने को मिलती है। तो इस तरह का कुछ कैमरा इंटरफेस है, क्योंकि ये फ़ोन रन करता है एंड्रॉयड टेन और रियलमी you I on top, जो कि कलर ओ एस सेवन पे बेस्ड है। तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा कुछ आपको फीचर्स देखने को नहीं मिलते। सेम टू सेम यहाँ पे रियलमी सिक्स की तरह ही डिस्प्ले और कैमरा भी आपको देखने को मिल जाता है सिक्स आई की तरह।
तो अगर बात करें एडिशनल फीचर्स की तो यहाँ पे आपको three point five mm headphone jack भी देखने को मिल जाता है और बड़ी फाइव थाउजेंड मिली एम्प की बैटरी है और इसी के साथ में है थर्टी वैट का डायरेक्ट चार्ज सपोर्ट। यहाँ पे आपको U F S two dot one storage और L P D D R four X RAM देखने को मिल जाती है। बात की जाए यहाँ पे प्रोसेसर की तो यहाँ पे आपको मिलेगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी 720 जो कि लेटेस्ट प्रोसेसर है मीडियाटेक की तरफ से और एक फाइव जी एस ओ सी है। तो यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त होने वाले परफॉर्मेंस क्योंकि एक गेमिंग सेंट्रिक प्रोसेसर है और यहाँ पे आपको फाइव जी भी देखने को मिल जाता है। बात की जाए यहाँ पे स्टोरेज की तो यहाँ पे आपको सिक्स जी बी रैम और एट जी बी रैम का वेरिएंट देखने को मिल जाता है और स्टोरेज यहाँ पे दोनों में भी one twenty eight G B है। अगर बात करें प्राइसिंग की तो six G B RAM variant one three nine nine yuan से शुरू हो जाता है, यानी अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह हज़ार रुपये, और eight G B RAM variant one eight nine nine yuan यानी ट्वेंटी थाउजेंड इंडियन रुपीज़। तो आप देख सकते हैं इस तरह की कुछ प्राइसिंग देखने को मिल जाती है। बहुत ही सॉलिड फ़ोन है ये, इंडिया में आएगा या नहीं आएगा पता नहीं, क्योंकि अभी के लिए फाइव जी का कुछ स्कोप नहीं है और बीस हज़ार के अंदर फाइव जी मतलब थोड़ा सा हमें वेट करना ही पड़ेगा इंडिया के लिए ऐसे फ़ोन्स लाने के लिए। तो बात करें सरप्राइज की तो आप में से किसी एक लकी व्यूअर को ये फोन मिल सकता है। आपको कहना है इस वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने फैमिलीज और फ्रेंड्स के साथ, और एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है कि आपको इस फोन में सबसे ज़्यादा चीज़ अच्छी क्या लगी, और सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे रोजाना वीडियोस और नए नए गिव अवेज लेकर आता रहता हूँ। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।